खे पर पूरी तरह से केंद्रित रखना चाहिए एक और समस्या जो आ रही है सामने वो यह आ रही है कि कई सारी जो हमारी बेटियां है वो शादी के करने के लिए घर से बिना मा पिताजी की मर्जी के चली जाती है और इसके इतने दुखत परिणाम निकलते हैं मतलब कईयों की तो हत्या हो जाती है लड़का हो चाहें लड़की हो और कई सारी जो हमारी बेटियां है वो वेशा विरती तक में पहुँच जाती है उनका कोई ठिकाना नहीं रहता है जिन्दगी में वो क्या कर पाएंगी क्या मापिता जी को उठाना पड़ता है मैं अनुर्गोद करूंगा कि बेटा बेटी से लगातार बातचित करें उनको अच्छे से अच्छे संसकार दें उनकी भावनाओं को अच्छे से समझें और अपने परिवार को बहुत मुझबूती से भावनाओं के साथ जोड़ें झाल